Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ upcoming smart tvs की लिस्ट, जो कि आपको अगस्त और सितंबर मंथ में इंडियन मार्केट में देखने मिलने वाले हैं। तो अगर आप भी इस समय कोई नई टीवी लेना चाहते हैं या फिर किसी नई टीवी का इंतजार कर रहे हैं तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिलती है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक जरूर कर देना, because इससे मोटिवेशन तो मिलती ही है। इसी के साथ यूट्यूब का एल्गोरिथम इस वीडियो को उतना ही आगे प्रमोट करेगा जितना इस वीडियो पर लाइक्स और कमेंट्स आएंगे। तो अगर आप चाहते हो कि चैनल ग्रो हो तो एक प्यारा सा कमेंट और एक लाइक करके जरूर बताना। एंड इसी के साथ अगर आप इस समय कोई नई smart tv लेने की प्लानिंग कर रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, because इस चैनल पर मैं आपके लिए smart TVs and home appliances से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। इसी के साथ मैं आपको Instagram पर भी मिल जाऊंगा। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस हैं, अगर आपको यूट्यूब पर उसका आंसर नहीं मिल रहा है तो आप डायरेक्टली मुझे डीएम कर सकते हैं, मैं आपके हेल्प के लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर अब फाइनली शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिस्ट की जो पहली टीवी है वो ऑलरेडी मार्केट में दो दिन पहले ही लॉन्च हो चुकी है और ये टीवी है ओनिडा की तरफ से। तो ओनिडा ने अपने Fire TV edition smart TV series में और एक नए वेरिएंट को ऐड किया है, जो कि इस बार 55 इंच 4K screen के साथ आता है। इससे पहले हमें सिर्फ एचडी और फुल एचडी वेरिएंट्स देखने मिल रहे थे, तो ये ओनिडा की तरफ से पहली 4K Fire TV edition वाली smart tv है। तो 55 इंच की स्क्रीन साइज के साथ ये टीवी लॉन्च करी गई है। बाकी वेरिएंट्स भी जल्द ही लॉन्च किए जाएंगे 4K models में। तो यहाँ पर इस टीवी की अगर बात करी जाए तो टीवी एक अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है। टीवी में आईपीएस पैनल मिलता है, पिक्चर क्वालिटी वगैरह अच्छी मिल जाती है। ऑडियो क्वालिटी में कहूँगा जस्ट एवरेज है, because 20 what के स्पीकर्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। बाकी परफॉर्मेंस वगैरह टीवी में काफ़ी अच्छा देखने मिलता है। ओवरऑल कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें देखने मिल जाता है ओनिडा की तरफ से। लेकिन इस टीवी की जो प्राइसिंग है वो फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये टीवी काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइज्ड है। इस टीवी की प्राइसिंग अगर थर्टी एट या फिर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक होती तो एक अच्छा प्राइस पॉइंट था, लेकिन अभी फिलहाल ये टीवी लगभग लगभग आठ से दस हज़ार रुपये महंगी मिल रही है। अगर आप इस टीवी के बारे में डिटेल में जाना चाहते हो तो मैंने ऑलरेडी एक ओपिनियन वीडियो बनाया है, ऊपर आई बटन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप उधर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वेल, इसके अलावा जो अगली टीवी आपको जल्द ही इंडियन मार्केट में देखने मिलने वाली है वो है Mi TV 5X। जी हाँ दोस्तों, Mi TV 5X का बहुत से लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। यहाँ पर अगर बात करी जाए टीवी कब लॉन्च होगी तो टीवी 26 अगस्त को इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। और अगर आप ये वीडियो 26 अगस्त को देख रहे हो तो यूट्यूब पर यानी इस चैनल पर जाकर विजिट कर लीजिए, आपको मेरी डिटेल वीडियो भी मिल जाएगी Mi TV 5X पर। वेल, बात करी जाए क्या कुछ यहाँ पर आपको देखने मिलने वाला है Mi TV 5X में, तो यहाँ पर एक complete 4K smart TV series होने वाली है। यहाँ पर आपको मेटेलिक बिल्ड मिलने वाला है, यानी मेटेलिक डिजाइन मिलेगा और बेजल्स काफ़ी ज़्यादा थिन होंगे, टीवी का लुक काफ़ी अच्छा होने वाला है। अब ये सारी चीज़ें जो है ऑलरेडी ब्रांड की तरफ से लीक कर दी गई हैं, लीक बेसिकली मतलब टीज कर दी गई हैं। इसके अलावा टीवी में आपको हैंड फ्री वॉइस कमांड मिलने वाला है, डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलेगा, 40 वॉट के स्पीकर्स आपको मिलने वाले हैं। एंड इसी के साथ एम आई ने I am D B के साथ में पार्टनरशिप करी है, तो शायद से पैच वॉल में आपको I am D B का भी इंटीग्रेशन देखने मिले, जहां पर आपको टॉप रेटेड मूवीज जो है वो रैंक वाइज देखने मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें अभी तक मुझे पता है, बाकी डिटेल वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी। बाकी आप मुझे बताना कि क्या आप Mi TV 5X को लेकर इंटरेस्टेड हो या फिर नहीं, और आप इनमें से कौन सी टीवी बाय करना चाहोगे। Let me know in the comment section. Well, बढ़ते हैं यहाँ पर हमारे अगले टीवी की तरफ। तो अगली टीवी जो कि आपको इंडियन मार्केट में देखने मिल सकती है वो होगी व्यू की तरफ से। तो कुछ ही हफ्तों पहले जैसे कि मैंने आपको एक वीडियो बना के बताया था कि व्यू इंडिया की सीईओ ने खुद ऑफिशियली कहा था कि हमारी जो नई 4K smart TV series है वो अगस्त या फिर सितंबर मंथ में लॉन्च होगी। अब यहाँ पर अगस्त तो ख़त्म हो चुका है, तो मेरे हिसाब से सितंबर एंड तक आपको व्यू की तरफ से भी 2021 के नए 4K smart TV series देखने मिलने वाले हैं। यहाँ पर ये जो अपडेट है ये खुद व्यू इंडिया के सीईओ ने दिया है, तो ये एक ऑफिशियल अपडेट है। तो डेफिनेटली नेक्स्ट मंथ में आपको व्यू के टीवीज भी देखने मिलने वाले हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट टीवी है वो है एसर की तरफ से। तो एसर के आज तक हमने लैपटॉप्स और मॉनिटर्स यूज़ करे हैं, लेकिन एसर की तरफ से भी ऑफिशियल कंफर्मेशन आ चुकी है कि भैया हम भी इंडियन मार्केट में अपने Smart tvs को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं सितंबर मंथ में। तो जल्दी आपको यहाँ पर एसर की तरफ से 32 इंच, 43 इंच, 50, 55 इंच, 65 इंच और 75 इंच, यानी हर एक स्क्रीन साइज में टीवीज देखने मिलने वाले हैं। एंड्रॉइड टीवीज होंगे। अब एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशन क्या होने वाली है ये अभी कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन जल्द ही आपको टीवीज के बारे में और भी अपडेट्स मिलना शुरू हो जाएंगे और सितंबर एंड तक ये टीवीज भी इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो नेक्स्ट टीवी आपको इंडियन मार्केट में शायद से देखने मिल सकती है, इसको लेकर कोई अपडेट नहीं है, जस्ट मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ। तो ये जो टीवी है ये शायद से हाइसेंस की तरफ से आने वाली है। टीवी के बारे में कोई इमेज नहीं है, लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है कि हाइसेंस भी नेक्स्ट मंथ में अपनी नई 4K smart TV series को लॉन्च कर सकता है। तो फिलहाल ये कुछ टीवीज़ हैं जो कि आपको मार्केट में जल्द ही देखने मिलने वाले हैं। अब आप इन टीवीज़ में से कौन सी टीवी बाय करना चाहेंगे, कौन सी टीवी में इंटरेस्टेड हैं, ये नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। इसके अलावा बाकी जो ब्रांड्स है लाइक तोशिबा हो गया, ओनिडा हो गया, इसके अलावा मोटोरोला, नोकिया, ये सारे ब्रांड्स भी अपने टीवीज़ को इसी टाइम ड्यूरेशन में लॉन्च करने वाले हैं। अगर सितंबर में नहीं लॉन्च होगा तो माइट बी नवंबर एंड तक आपको इन सभी ब्रांड की तरफ से भी नई टीवीज़ देखने मिल सकते हैं। बिकॉज अगर मैं मोटोरोला, नोकिया की बात करूँ तो उन्होंने लास्ट टाइम अपने टीवीज़ को दिसंबर मंथ में लॉन्च किया था, तो लगभग यही समय है जहां पर सारे बजट ब्रांड्स अपने नए टीवीज़ को लॉन्च करते हैं। तो हो सकता है कि नवंबर मंथ में आपको बाकी सारे ब्रांड्स की तरफ से भी नए टीवीज़ देखने मिले। तो कहने का मतलब यहाँ पर यही है, मैं तो यही आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप फिलहाल कोई टीवी लेने की सोच रहे हो, बजट ब्रांड टीवी लेने की सोच रहे हो, तो आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए, बिकॉज अब 2021 के सभी नए टीवीज जल्द ही मार्केट में आने वाले हैं। बाकी अगर आप किसी प्रीमियम ब्रांड की टीवी लेना चाहते हो लाइक सैमसंग, सोनी या फिर एलजी, तो इनके 2021 के नए टीवीज ऑलरेडी मार्केट में आ चुके हैं और जो नए वेरिएंट्स हैं वो डायरेक्टली 2022 में आने वाले हैं। तो अगर आप सैमसंग, सोनी या फिर एलजी लेना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ बेस्ट टीवीज़ जो कि इस साल के हैं उनकी लिस्ट दे दूंगा, आप वहां पर उनको चेकआउट कर सकते हो। बाकी अगर आपको कोई डाउट है या फिर आपको कोई क्वेश्चन है, आपको यूट्यूब पर उसका आंसर नहीं मिल रहा है, तो आप मुझे Instagram पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो को लाइक करके ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, सायोनारा।